धनु रासिफल फरवरी 2023 फरवरी का महिना धनु रासिवाले जातकों के लिए कैसा रहेगा ग्रहों के कैसे योग है और क्या कुछ आपके जीवन में होने वाला है सारी बाता में आपको विस्तार से बताने वाला हूँ सबसे पहले बात करेंगे आपकी लव लाइफ के विजह में धनु रासिवाले जातकों राहू के गोचर से और पंचम इस्थान से जो समवन्द वन रहा है यह आपकी लव लाइफ के लिए बिलकुल भी अच्छा नहीं माना जाता है क्योंकि राहू एक छल है एक धोका है और परकार का व्रहम है जो आपके उपर एक माया का जाल ऐसा बना देता है जिसके करण आपको सारी चीजह नेगेटिव लगने लग जाती है आप अपने ही पाट्नर के उपर सक करने लग जाते हैं बिना बात के आरोप लगाने लग जाते हैं और उसके एक बुरह खामियाजा आपको भूगतना पड़ता है और वो होता है कि आपका रिलेशन अप खत्म हो चुका है तो इस वाद का आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है फरवरी के महीने में ऐसे ही सड़यद्र से ऐसे लोगों से साथधान रहने की आपको जरूरत है जो आपके लव रिलेशन को बहतर नहीं होने देना चाहते हैं साथे साथ जो यह चाहते हैं कि आप अपनी लाइप में खुस ना रहे हैं उन लोगों की बातों में बिलकुल भी ना आएं अन्यता आप अपनी लव लाइप को पूरी तरीके से बरबाद कर वैठेंगे इस वाद का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है बात करेंगे मेरिड लाइप के विसे हैं मैं बैबाहिक जीवन मैं ग्रहों का जो योग है वो काफी महत्वपूर्ण फरवरी के महीने में रहने वाला है हलाद कि आपके बीच में पुराने समय से कोई लड़ाई ढ़ंगा चल रहा है कोई प्रॉलमस अगर चल रहुए एक दूसरे से बातें नहीं हो रही है एक दूसरे के बीच में प्यार की कमी देखने को मिल रही है तो फरवरी के महीने में ये सारी चीज़े ठीक होने की संभावनाइब बन रही है आपने अगर कोई गलती की है तो अपनी गलती को सुधार लीजिए माफी मांग लीजिए तोड़ा सा जुक जाईए आपकी मेरिड लाइफ में प्यार फिर से पहले जैसा बापस आ जागा क्योंकि आपका पार्टनर आपके सामने जोगना नहीं चाहता है वो चाहता है कि आप उसे मनाएं और अगर आप मना लेंगे तो आपकी मेरिड लाइफ बहुत अच्छे तरीके से सही हो जाएगी और अब यह तक अगर कोई प्रॉब्लम आपकी लाइफ में ऐसी नहीं हुई है कोई बिबाद नहीं है, कोई जगडा नहीं चल रहा है तो आपको रोमेंस के साथ साथ अपने लब पार्टनर को अपने मेरिड लाइफ पार्टनर को अपने जीवन साथी को तोगा सा समय दीजिए उनहीं समझे, उनकी बातों को सुनिये उनकी मन की बातों को सुनिये उनके मन को टटोलने की कोसिच कीजिए कि आगिर इनके अंतर करण में क्या चल रहा है और वो आप से क्या चालते है अगर इस वात को आप जानगे तो आपकी लाइफ बहुत जादा हैपी हो जाएगे आगे हम बात करेंगे आपकी कैरियर विजनिस और जॉब के विज़े में एक बात समझ लीजिए कि फरवरी का ये महिना आपके कैरियर को लेकर विजनिस एर जॉब को लेकर काफी दोठा बटक वाला रहने वाला है अगर आप जॉब कर रहे हैं और गॉर्मेंट सर्वेंट गॉर्मेंट जॉब कर रहे हैं कुछ होगा कुछ रिजल्ट कुछ आएगा कुछ भी समझ नहीं आएगा और दिमाद कुंद हो जाएगा काम करना बंद कर देगा फरवरी के मैं कुछ समय के लिए कुछ तो ऐसा बड़ा आपकी लायट में होने वाला है जो आपको बहुत दिफ्टर्व करने वाला है लेकिन इन सब के बावजूद अगर आप सही तरीके से तोड़ा साथ ध्यान रखते हैं बात को समझते हैं और विबेक से काम लेते हैं और साथ ही साथ जो व्यक्ति आपसे बड़ा है चाहे हो आपका अधिकारी हो घर परिवार में बड़ा हो कुछ भी काम करने से पहले उसकी सलाह जरूर ले लीजिए कोई बड़ा निवेस करना चाहेते हैं कोई इन्वेस्टमेंट आपको बहुत सोचना है समझना है और फिर अपनी लाइफ में आगे सरवाइब करना है अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो फिर समझ लीजिए कि लाइफ में जो प्रॉब्लम्स आने वाली है वो आपको बहुत ज़्यादा परिशान करने वाली है बात करेंगे आपके फाइनेंशियल कंडीशन के विसे में तो सूरिय सुक्र सनी बुद्द ग्रहों का जो योग धन के मामले में बन रहा है वो आपके जीवन में थोड़ा सा संधर्स लिखा रहा है पैसा तो आएग अपनी लाइफ में फरवरी के महीने में पैसे को लेकर एक समय ऐसा आएगा जब बहुत ज़्यादा जरूरत होगी और पैसा नहीं होगा और एक समय ऐसा भी आएगा कि पैसे की जरूरत नहीं है लेकिन इतना आगया कि समभाला ही नहीं जा रहा है तो यह सारी चीज है आप अब्ट से संबन्दित कोई प्रॉब्लम है, इस्किन से संबन्दित कोई प्रॉब्लम है, ऐलर्जी है, तो ऐसे लोगों को साफधान रहने की जरूरत है, जादा मिर्च वाला मसाले वाला या ओईली फूड ना खाएं तो बहुत ज्यादा अच्चा रहेगा, अपनी हेल्थ क बहुत ध्यान रखें और यदि BP का ज़्यादा प्रॉब्लम है तो डॉक्टर की निगरानी में बने रहें क्योंकि ये महीना आपको हेल्थ के मामले में थोड़ा सान वैलन्स कर सकता है और अगर आपका कोई अपरेशन पहले से रुका हुआ है और जिसकी संभाव नाए है तो फरवरी के महीने में हो सकता है कि ऑपरेशन का योग बन जाए तो इस बात का बहुत ध्यान रखिएगा वीडियो अच्छा लगा है चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन ज़रू दबाएं आप बात करत सकते हैं जिसको करके आप प्रॉब्लम्स को काफी हद तक कम कर सकते हैं गुरूबार के दिन हल्दी में आटा मिला करके एक आटे की लोई बना लीजिए और उससे एक आटे का दीपक बना लीजिए और उसमें सर्चों का तेल डालकर एक बत्ती लगा दीजिए और उस दीप तो 100% आपकी लाइफ ना फाल्वरी के महिने में जो प्रॉब्लम आ रहे हैं वो तो रुक ही जाएंगे और बहुत ज्यादा परेशान नहीं करेंगी तो सोच कर रहे हैं फड़ाफट से उपाय को करने का प्लान बना लीजिए और साथी साथ जा रहे हैं ना तो कर चाहिए और बैल आइकन दबा दीजिए जिससे आने वाले वीडियो की नोटिपिकेशन भी तो आपको सबसे पहले चाहिए होगी जिससे आप फिर अगले महीने का अपना रासिफल और मेरे सारे वीडियो को देख सकें तब तक के लिए जैस्री महाकाल हरहर महादेम